हेलो दोस्तों, welcome to Studyuniverse, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश वीकली करंट अफेयर यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों आपको बता दें 1 से 10 मई के बीच जितने भी करंट अफेयर के इंपोर्टेंट क्वेश्चन बने हैं मध्यप्रदेश ओवरऑल वर्ल्ड से, तो वो आप तक लेकर आए हैं। ये वीडियो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होंगे उनमें यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल Studyuniverse को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो दोस्तों बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, जापान के द्वारा हाल ही में order of rising sun gold और सिल्वर रेंज अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है थंगजाम धावली। थंगजाम धावली को यह जापान के द्वारा अवार्ड दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें थंगजाम धावली मणिपुर के रहने वाले हैं और इन्हें यह अवार्ड जापान पर्यटन का प्रचार प्रसार करने के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने हाल ही में मध्याह्न भोजन बनाने वाले रसोइयों को उनके खाते में 42 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए हैं? तो ये राज्य है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश के द्वारा मध्याह्न भोजन बनाने वाले रसोइयों को उनके खाते में दो दो हजार रुपए प्रति रसोई के हिसाब से 42 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडीबी द्वारा कोविड नाइन्टीन से लड़ने भारत को कितने डॉलर दिए गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है दो बिलियन डॉलर एडीबी के द्वारा भारत को कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा रवि वर्मा कौन थे? तो दोस्तों ये एक महान पेंटर थे जिनकी हाल ही में वर्षगांठ मनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रिचार्ज साथी के लिए पेटीएम ने किससे करार किया है? तो इसका सही ऑप्शन है आइडिया वोडाफोन। आइडिया वोडाफोन के साथ पेटीएम ने रिचार्ज साथी ऐप के लिए करार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चुन्नी गोस्वामी का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये एक फुटबॉलर थे और साथ ही ये क्रिकेटर भी थे। ये दोनों गेम खेलते थे, लेकिन इनका जो ज्यादा खेलने में अनुभव था और दिलचस्पी थी वह फुटबॉल में थी। तो इनका हाल ही में निधन हुआ है और ये एक फुटबॉलर थे जिनका नाम है चुन्नी गोस्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे जीआई टैग दिया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है काला चावल, टेरकोटा आर्ट और केसर, यानी इन तीनों को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें काला चावल कहाँ पाया जाता है? तो ये मणिपुर में उगता है, तो यहाँ इसको भी जीआई टैग दिया गया है। टेरकोटा आर्ट ये दोस्तों गोरखपुर का एक आर्ट है, इसे जीआई टैग दिया गया है। और केसर ये जम्मू कश्मीर में पाया जाता है और इसीलिए इसे भी जीआई टैग दिया गया है। तो दोस्तों ये तीनों को जीआई टैग दिया गया है। आपको बता दें जीआई टैग का फुल फॉर्म होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन। दोस्तों ये प्रत्येक 10 वर्ष के लिए दिया जाता है, 10 वर्ष बाद ये, आ, जो जीआई टैग है वह अपने आप समाप्त हो जाता है। तो आपको इतना इसके बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेता का निधन हुआ है? तो दोस्तों हाल ही में इरफान खान और ऋषि कपूर, इन दोनों अभिनेताओं का निधन हुआ है। दोस्तों आपको बता दें ऋषि कपूर है जो, इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2008 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? तो 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैरीकॉम कम्युनिकेशंस के अनुसार सौर ऊर्जा में भारत का कौन सा स्थान है? तो मैरीकॉम कम्युनिकेशंस के अनुसार भारत का सौर ऊर्जा के मामले में तीसरा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मध्यप्रदेश शासन में प्रमुख सचिव बनाया गया है? तो ये है कल्पना श्रीवास्तव। कल्पना श्रीवास्तव को मध्यप्रदेश शासन में प्रमुख सचिव बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने अपने मंडी अधिनियम में बदलाव किए हैं? तो ये है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश ने हाल ही में अपने मंडी अधिनियमों में कुछ महत्वपूर्ण बदलाव किए हैं। दोस्तों अब घर बैठे ही व्यापारियों को फसल बेच सकेंगे, जो किसान हैं वह व्यापारियों को फसल बेच सकेंगे। ऐसे ही कुछ और बदलाव किए गए हैं मंडी अधिनियम में मध्यप्रदेश सरकार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यप्रदेश के विख्यात संत सिंगाजी का जन्मोत्सव का वर्ष कौन सा है? तो यह है सिंगाजी का जन्मोत्सव का 501वां वर्ष है। दोस्तों आपको बता दें सिंगाजी का मेला जो मध्यप्रदेश में सबसे विख्यात है, यह खंडवा में लगाया जाता है और इनका जो नाम है वह संत सिंगाजी के नाम पर ही यह मेला लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने माउंट एवरेस्ट पर 5G पहुंचाया है? दोस्तों ये देश है चीन। हाल ही में चीन ने माउंट एवरेस्ट पर 5G पहुंचाया है। दोस्तों बात आई है चीन की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट चीन के बारे में बता दें। चीन की राजधानी है बीजिंग। यहाँ की जो करेंसी है वह है रेनमिनबी और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वह है शी जिनपिंग। तो इतना आपको चीन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CAIT द्वारा कौन सा ई कॉमर्स बाजार शुरू किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है Bharat market. Bharat market CIAT के द्वारा ई कॉमर्स बाजार शुरू किया गया है। दोस्तों ये CIAT है क्या, इसका फुल फॉर्म आपको बता दें तो confederation of all India traders, ये CIAT का फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कब विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 3 मई को विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मध्यप्रदेश में रेशम आयुक्त किसे बनाया गया है? तो ये है राजीव शर्मा। राजीव शर्मा को हाल ही में मध्यप्रदेश का रेशम आयुक्त बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कब विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है? तो यह तीन मई को, तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया गया और दोस्तों इसी दिन विश्व हास्य दिवस भी मनाया जाता है। दोस्तों इस बार जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस यानी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे की थीम थी वो थी journalism without fear and favour. तो ये थीम आपको याद रखना है, किसी भी एग्जाम में आपसे थीम पूछी जा सकती है। आजकल थीम पर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेड कप हार्ट द्वारा किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों सानिया मिर्जा को इस कप के द्वारा सम्मानित किया गया है। आपको बता दें ये Fed Cup Heart tennis federation के द्वारा दिया जाता है और इस वर्ष ही शुरू किया गया है और पहला अवार्ड सानिया मिर्जा को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जिले की पुलिस द्वारा संकल्प योजना शुरू की गई है? तो दोस्तों ये है उमरिया जिले की पुलिस के द्वारा संकल्प योजना शुरू की गई है। दोस्तों आपको बता दें उमरिया जिले के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में। तो उमरिया में राज्य का सर्वाधिक लाख उत्पादन किया जाता है। एक ग्राम एक सरोवर योजना का जो उद्घाटन है वह उमरिया से ही किया गया था। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया में ही स्थित है। तो आपको इतने इंपोर्टेंट फैक्ट उमरिया के बारे में याद रखने हैं। दोस्तों ये संकल्प योजना जो वृद्धजन या बुजुर्ग हैं उनकी 24 घंटे सहायता के लिए की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा पक्षी पांच मिनट में पांच दिन में 5000 किलोमीटर की यात्रा करके मध्य प्रदेश पहुंचा है? तो यह है मंगोलियन कोयल। मंगोलियन कोयल 5000 किलोमीटर की यात्रा सिर्फ पांच दिन में कंप्लीट करके मध्य प्रदेश पहुंचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस जियो में सिल्वर लेक ने कितनी हिस्सेदारी खरीदी है? दोस्तों यह हिस्सेदारी है एक दशमलव एक पांच प्रतिशत। आपको बता दें ये सिल्वर लेक कंपनी ये यूएसए की कंपनी है और इसने भारत की रिलायंस जियो में एक दशमलव एक पांच प्रतिशत की हिस्सेदारी हाल ही में खरीदी है। दोस्तों यह जो निवेश है वह 5655 करोड़ रुपए का किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 4 मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस मनाया जाता है। हाल ही में आयोजित विश्व संगठन नाम समिट में भारत की तरफ से किसने हिस्सा लिया है? तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नाम समिट में हिस्सा लिया है। अब दोस्तों बात आई है नाम समिट की, तो आपको इसके बारे में बता दें, नाम का फुल फॉर्म है नॉन अलाइन मूवमेंट। इसकी स्थापना 1961 यानी 1964 में की गई थी। इसका जो चेयरमैन देश है वह अजरबैजान है। यहाँ के जो चेयरमैन है वह इल्हाम अलीयेव हैं और इसमें 120 देश मेंबर है। दोस्तों आपको बता दें नाम समिट की अध्यक्षता भारत कर चुका है और भारत ने उन्नीस सौ तिरासी से छियासी के बीच नाम समिट की अध्यक्षता की थी। तो इस बार यह जो संगठन की जो समिट आयोजित की गई है वह अजरबैजान में की गई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ऑनलाइन इसमें हिस्सा लिया है। तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉबेल द्वारा जारी किसके बारे में सटीक जानकारी दी जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है मानसून के बारे में। बूबल द्वारा मानसून के बारे में सटीक जानकारी दी जाएगी। अब ये बूबल है क्या, आपको इसके बारे में फुल फॉर्म बता दें इसका। तो Bay of Bengal boundary layer experiment, ये इसका फुल फॉर्म है और यह मानसून के बारे में अब बिल्कुल सटीक जानकारी देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संबल योजना को हाल ही में किस राज्य में शुरू किया गया है? तो यह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में संबल योजना को दोबारा शुरू किया गया है। दोस्तों, संबल योजना पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाने का सोचा है, आपको अगर पसंद आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं आपको इस पर वीडियो ला दूंगा। तो आपको याद रखना है, संबल योजना मध्य प्रदेश में दोबारा शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले को जल अभावग्रस्त घोषित किया गया है? तो यह है सागर। मध्य प्रदेश के सागर जिले को जल अभावग्रस्त घोषित किया गया है। दोस्तों, बात आई है सागर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं हमेशा जिलों के बारे में बताता हूं, तो आज भी सागर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताने बताता हूं। दोस्तों, पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सागर को भारत का हृदय भी कहते हैं। सती प्रथम सती का प्रथम उल्लेख एरण अभिलेख में मिलता है, जो सागर में ही स्थित है। जवाहरलाल नेहरू प्रशिक्षण केंद्र, जो पुलिस एकेडमी प्रशिक्षण केंद्र है, यह भी सागर में ही स्थित है। मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल भी सागर में ही स्थित है। धामोनी उर्स का जो मेला है वह सागर में ही लगाया जाता है। दोस्तों, स्वान योजना की शुरुआत 2004 में सागर से ही की गई थी। और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य, जिसे हम नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य के नाम से जानते हैं, यह भी सागर में ही स्थित है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स भी सागर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको सागर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों, ये तीनों यानी इन सभी को पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आप नाम पढ़ लें तो पहला नाम है कंबल आनंद, दूसरा नाम है मुख्तार खान और तीसरा है डार यासीन। इन तीनों को पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, आपको बता दें, ये तीनों जम्मू कश्मीर के फोटोग्राफर और जर्नलिस्ट हैं। इन्हें हाल ही में यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट, विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, 5 मई को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है और इस बार इसकी जो थीम रखी गई है वह है इनफ अस्थमा डेथ। ये थीम रखी गई है विश्व अस्थमा दिवस की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कस खिलाड़ी संदीप कुमारी पर डोपिंग के मामले में कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है? तो दोस्तों, 4 साल का प्रतिबंध डिस्कस खिलाड़ी संदीप कुमारी पर लगाया गया है। दोस्तों, यह डोपिंग का जो मामला है वह बाड़ा के द्वारा लगाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 मई को विश्व हाथ स्वच्छता दिवस मनाया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने कोरोना से लड़ने एंटीबॉडी बनाने का दावा किया है? तो ये देश है इसराइल। हाल ही में इसराइल देश ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने एंटीबॉडी बनाने का दावा किया है। दोस्तों बात आई है इसराइल की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसराइल की जो कैपिटल है वह है जेरूसलम। यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वह हैं रॉवेन रिवलिन और प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू। और यहाँ की जो करेंसी है दोस्तों वह है न्यू शिकिल। तो इतना आपको इसराइल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशाखापट्टनम में कौन सी गैस का रिसाव हुआ है? तो दोस्तों आपको बता दें ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, आपके किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। विशाखापट्टनम पट्टनम में जो गैस रिसाव हुई थी उसका नाम है स्टायरेन, ये आपको याद रखना है, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एथलेटिक्स दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 7 मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने श्रम सुधारों को लेकर बड़ी घोषणाएं की हैं? तो यह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा श्रम सुधारों को लेकर हाल ही में बड़ी घोषणाएं की गई हैं। तो दोस्तों इन दोनों वीडियो पर मैं आपको एक वीडियो लाने वाला हूं, संबल योजना और ये जो श्रम सुधार की घोषणा की गई इसके बारे में आपको एक परमानेंट वीडियो अलग से लाने वाला हूं। एक दो दिन में आपको वो लाइव मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की 1 से 10 मई तक के करंट अफेयर के बारे में, जितने भी मध्य प्रदेश और ओवरऑल इंडिया वर्ल्ड से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सके हैं वो आप तक लेकर आए हैं। दोस्तों अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पर, तो वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं, वहां से आप हमें कहीं भी फॉलो कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ पाने के लिए आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो करें, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर कीजिए और चैनल Studyuniverse को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।